नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 80 प्रखंडों में मुख्यमंत्री सारथी योजना होगा शुरू, बेरोजगारों को पंद्रह सौ रुपये हर माह भत्ता। श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि पिछली सरकार को न किसानों की चिंता थी न मजदूरों की। वर्तमान सरकार मजदूरों के हित में काम कर ही रही है। असंगठित क्षेत्र के मजदूरों का निबंधन भी कराया जा रहा है, जिनको चिकित्सा प्रतिपूर्ति मिल रही है। मौत होने पर दस हजार रुपये कफन के लिए भी दिया जाता है। वहीं शादी के समय तीस हजार रुपये मिलता है। मजदूर का उम्र साठ साल से अधिक हो जाने पर प्रति माह एक हज़ार रुपये दिया जाता है। अब सरकार अस्सी प्रखंडों में मुख्यमंत्री सारथी योजना लाने जा रही है। इसमें युवाओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा। प्रशिक्षण के बाद एक माह तक रोजगार नहीं मिलने पर युवाओं को एक हज़ार तथा युवतियों को पंद्रह सौ रुपये प्रति माह दिया जाएगा। बता दें, मंत्री श्रम, ऊर्जा, वाणिज्य कर, खान, राजस्व एवं भू निबंधन विभाग की अनुदान मांग पर चर्चा के बाद सरकार का जवाब दे रहे थे। जवाब का विपक्ष ने बहिष्कार किया। बाद में श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग का नौ अरब पचासी करोड़ चौरासी लाख उनहत्तर हजार रुपये का अनुदान मांग ध्वनिमत से पारित हो गया है। मौसम विभाग के अनुसार बेमौसम बारिश से लोगों को बुधवार से राहत मिलने वाली है। मौसम विभाग के अनुसार 22 मार्च से आसमान साफ रहेगा। वहीं 26 मार्च को एक बार फिर बारिश की संभावना जताई गई है। बेमौसम बारिश से किसानों को सबसे अधिक परेशानी हो रही है। कटनी के बाद खेतों में रखी रबी फसल भीग गई है। वहीं कई किसानों को इस बारिश से लाभ भी पहुंचने वाला है। बता दें, जमशेदपुर में दोपहर हल्की बारिश हुई, इसका असर तापमान पर दिखा। तापमान में गिरावट दर्ज की गई। मौसम विभाग के अनुसार बुधवार से आसमान साफ रहेगा। वहीं 26 मार्च को फिर बारिश के आसार हैं। मंगलवार को शहर के अधिकतम तापमान में 6 डिग्री सेल्सियस की गिरावट भी दर्ज की गई है। जमशेदपुर में एक ही परिवार के दो लोग एच थ्री एन टू संक्रमित। पूर्वी सिंहभूम जिले में सोमवार को एक साथ मिले तीन एच थ्री एन टू के मरीजों में दो मरीज एक ही परिवार के हैं। परिवार छोटा गोविंदपुर इलाके का रहने वाला है। दोनों मरीज आपस में भाई बहन हैं। भाई की उम्र पंद्रह वर्ष और बहन की उम्र सात वर्ष बताई जा रही है। दोनों का इलाज टाटा मोटर्स अस्पताल में चल रहा है। दोनों की कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है। वहीं तीसरा मरीज टेलको का रहने वाला है, उसकी उम्र छियासी साल बताई जा रही है। इन मरीजों को सर्दी, खांसी, बुखार, बदन दर्द, गले में परेशानी होने पर अस्पताल में भर्ती कराया गया था। जिला सर्विलांस विभाग के द्वारा कराई गई जांच में इसकी पुष्टि हुई है। अब तक जिले में पूरे जिले में एच थ्री एन टू का बयालीस संदिग्ध मरीजों की जांच में चार मरीजों में एच थ्री एन टू की पुष्टि हुई। डॉक्टरों के अनुसार इन सभी लोगों की स्थिति सामान्य है।
जेएसएससी में 690 प्रयोगशाला सहायकों की नियुक्ति। Jharkhand सरकार द्वारा नियुक्ति नियमावली में संशोधन के बाद अब Jharkhand में नियुक्तियों का रास्ता साफ हो गया है। नियमावली में संशोधन के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने पहला नियुक्ति विज्ञापन जारी कर दिया है। मंगलवार को 690 प्रयोगशाला सहायकों की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी कर अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया। इच्छुक अभ्यर्थी 5 अप्रैल से लेकर 4 मई तक आवेदन जमा कर सकेंगे। बता दें, 6 मई की मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान तथा फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए 8 मई की मध्य रात्रि तक लिंक उपलब्ध रहेगा। वहीं 10 मई से लेकर 12 मई की मध्य रात्रि तक ऑनलाइन आवेदन पत्र में अभ्यर्थी का नाम, जन्मतिथि, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को छोड़कर किसी भी अशुद्ध प्रविष्टि को संशोधित करने के लिए पुनः लिंक उपलब्ध कराई जाएगी। रामनवमी जुलूस में डीजे पर प्रतिबंध को लेकर बीजेपी एमएलए ने फाड़ा अपना कुर्ता। विधानसभा में बजट सत्र के दौरान मंगलवार को रामनवमी जुलूस के दौरान डीजे पर प्रतिबंध संबंधित प्रशासनिक आदेश का भाजपा विधायकों ने जमकर विरोध किया। हजारीबाग के भाजपा विधायक मनीष जायसवाल ने आसन के सामने विरोध स्वरूप अपना कुर्ता तक फाड़ दिया। उन्होंने कहा है कि हजारीबाग में रामनवमी जुलूस के दौरान डीजे पर प्रतिबंध लगाया गया है। पाँच हजार लोगों के विरुद्ध प्रशासन ने धारा 107 के तहत कार्रवाई भी कर दी है। पोड़ैयाहाट के कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव ने भाजपा को दंगाई पार्टी तक कह दिया है। वहीं मनीष जायसवाल ने जामताड़ा के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी को बांग्लादेशी बताते हुए उन्हें तालिबानी समर्थक तक कह डाला। भारी हंगामा के बीच भाजपा के विधायकों ने आसन से विचार करने व प्रशासनिक आदेश को वापस लेने की मांग की है। सोशल साइट पर पुलिस रखेगी नज़र। रामनवमी को लेकर Ranchi के उपायुक्त एवं वरीय पुलिस अधीक्षक ने जिले के सभी पदाधिकारी, जनप्रतिनिधि और शांति समिति के लोगों के साथ मंगलवार को बैठक की। बैठक में रामनवमी के दौरान बेहतर व्यवस्था, साफ सफाई, वाहनों का इंतजाम, अखाड़ों के जुलूस लाइसेंस, महिला पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति सहित कई मुद्दों पर चर्चा हुई। बैठक के दौरान उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने कहा है कि प्रशासन अखाड़ा समितियों को हर संभव सहयोग देने के लिए तैयार है। वहीं सोशल साइट पर भी कड़ी निगरानी रखी जा रही है। वरीय पुलिस अधीक्षक किशोर कौशल ने सभी नागरिकों से अपील की है कि आपत्तिजनक पोस्ट या फिर सामुदायिक विशेष जिले पोस्ट डालने वाले की सूचना तुरंत पुलिस को दे। वैसे लोगों पर पुलिस त्वरित कड़ी कार्रवाई करेगी। चौदह करोड़ सड़सठ लाख से होगा ऐतिहासिक तपोवन मंदिर का सौंदर्यीकरण। बजट सत्र के दौरान एक तरफ सदन के बाहर और अंदर रामनवमी जुलूस के साथ उसमें बजने वाले डीजे को लेकर विपक्ष ने सरकार को घेरने की कोशिश की, तो वहीं दूसरी ओर सरकार ने रामनवमी से ठीक पहले तपोवन मंदिर के आसपास इलाकों के सौंदर्यीकरण को लेकर शिलान्यास किया गया।
इसके लिए चौदह करोड़ सड़सठ लाख की राशि का प्रावधान है। इन पैसों से मंदिर के अंदर और बाहर सौंदर्यीकरण किया जाएगा। बता दें, करीब चौदह करोड़ सड़सठ लाख की राशि से मंदिर परिसर और आसपास के क्षेत्रों को सौंदर्यीकरण करने की आधारशिला मंगलवार को रखी गई। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने पूरी विधि विधान से पूजा अर्चना कर की। इस मौके पर Ranchi के भाजपा विधायक सीपी सिंह, मुख्यमंत्री के सचिव विनय कुमार चौबे, तपोवन मंदिर के महंत ओम प्रकाश शरण मौजूद थे। दुर्गा सोरेन विश्वविद्यालय समेत दो विश्वविद्यालय विधेयक पारित। बजट सत्र के दौरान मंगलवार को दुर्गा सोरेन विश्वविद्यालय और जैन विश्वविद्यालय विधेयक पारित हुआ है। दोनों विधेयकों पर विधायक विनोद सिंह, मनीष जायसवाल, अमित मंडल, अनंत ओझा, बिरंची नारायण और अमर कुमार बाउरी ने विचार के लिए प्रवर समिति में भेजने का आग्रह किया था। दोनों विधेयक प्रवर समिति में भेजने की मांग खारिज हो गई है। बता दें, विधायक विनोद सिंह ने कहा है कि सरकार सदन से निजी विश्वविद्यालयों को खोलने की अनुमति देती है, लेकिन उनके द्वारा सरकार के मापदंड को पूरा नहीं किया जाता। उन्होंने कहा है कि पिछले सत्र में अर्का जैन विश्वविद्यालय विधेयक के समय सीएम ने निजी विश्वविद्यालय की जांच को लेकर स्पीकर से एक कमेटी बनाने का आग्रह किया था। उस कमेटी की रिपोर्ट आने के बाद ही नए निजी विश्वविद्यालय को खोलने की अनुमति दी जाए। Jharkhand के किसानों के लिए खेतों में बनाए जाएंगे वॉच टावर। भाजपा के वरिष्ठ विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा ने ध्यानाकर्षण के दौरान राज्य में जंगलों के बीच रेलवे लाइन का विस्तार और अवैध खनन के कारण वन क्षेत्र में कमी के कारण मानव हाथी संघर्ष की घटनाओं में बढ़ोतरी का मामला उठाया। वहीं मंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि मानव हाथी संघर्ष का पूरा समाधान निकालने के लिए मिलकर विचार करना होगा। सरकार की ओर से मानव हाथी संघर्ष में व्यक्ति की जान जाने और फसल संपत्ति का नुकसान और मवेशियों के हताहत होने पर मुआवजे का प्रावधान किया है। जानवरों के हमले के रोकने के लिए जिले में समितियां बनाई गई है। क्विक रिस्पांस टीम का गठन भी किया गया है। वहीं जानवरों से बचाव के लिए खेतों में वॉच टावर बनाया जाएगा। वन रक्षियों को पहली बार दी गई इंसास चलाने की ट्रेनिंग। भविष्य में जरूरत पड़ने पर वन कर्मी जंगल में तस्करों के साथ साथ नक्सलियों से भी मोर्चा ले सकेंगे। इसके लिए वन रक्षियों को पहली बार इंसास राइफल चलाने का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। वन रक्षियों को जमीन के नीचे दबे आईडी का पता लगाने और उससे बचने का तरीका भी बताया जा रहा है। वन मंत्रालय की ओर से वन रक्षियों के ट्रेनिंग कोर्स में पहली बार इस विषय को शामिल किया गया है। धन्यवाद।